मुंगेर में अपने दोस्त के बच्चे की जन्मेदीन की पार्टी मना कर घर लोट रहे यूबक को अग्यात अपराधियों ने सीने में मारी गोली डॉक्टर ने गंबीर रूप से गायल यूबक को हाई सेंटर किया रेफर पुलीस पूरे मामले की जांच में जूटी दसल मुंगेर के मुफसिल थाना अंतरगत का टड़िया नेया टोला दरियापूर में रभीवार की रात करीब 10 बजे मुकेश कुमार पास्मान को अपराधियों ने गोली माकर घायल कर दिया जिसे गंबीर अवस्था में गाउं के ही राजा पास्मान और अनंद पास्मान दोरा सदस्पताल में भरती करया गिया यूबक के सीने में गोली फसे रहने के कायन गंबीर इस्तिती को देखते हुए पटना रेफर कर दिया गिया है मामले की सुचना पर मुफसिल थाना की पुली सदस्पताल पहुचकर मामले की जानबीन में जुट गई है जानकारी के नुसार नेया टोला धरिया पुनिवास यानील पास्पन का पुत मुकेश पास्पन काओं के ही रद्दी पास्पन के घर जन्मदीन की पार्टी में सिर्कत करने गया था वहां से लोटने के करम में बगीचे में उसे किसी अग्यात अप्रादी ने गोली मार दी बचाओ बचाओ की आवास सुन परोष के राजा पास्वान और आनंद पास्वान मोके पर पहुचे तो मुकेश को लहू लुहां देख आनंद पास्वान में सदस्पतार में भरती कराया जां गंबे इस्तिती को देखते वे डॉक्टर ने उसे बटना रेफर कर दिया वहीं फिलाल पुलीस पुरे मामले की जाच का रही है क्या हुआ है तो तो आफल कृक्ति न वरे आपस आरए था क्या हुआ क्या है रही है हमको नहीं पता है, हम लोग आ रहे थे रस्टे में शिला रहा था था आवाज सुनके हम लोग गये